स्वागत है व्यूअर्स मेरे चैनल में। आज की वार्ता व्यूअर्स केंद्रित है शुक्र यानी कि वीनस तुला राशि में आ रहा है। आइए जानते हैं शुक्र का गोचर तुला राशि में आप में से किसको मिलेगा भरपूर प्यार, किसको मिलेगा ऐशो आराम, क्योंकि शुक्र ऐशो आराम लग्जरी का देवता है। शुक्र तुला राशि में अपने ही घर में आ रहा है, तो यानी कि ये बहुत बड़ा लक्ष्मी प्राप्त करने का समय, मांगलिक समय, विवाह का समय, जमीन जायदाद, गाड़ी, वाहन प्राप्त करने का समय आ रहा है। व्यूअर्स, ज्योतिष शास्त्र में शुक्र को पति पत्नी, प्रेम संबंध, ऐश्वर्य, आनंद और शारीरिक आकर्षण का कारक ग्रह माना गया है। इसके अलावा ये व्यक्ति के जीवन से जुड़ी भौतिक सुविधाओं और ऐशो आराम की दशा भी तय करता है। यानी कि यदि आपका शुक्र वीनस स्ट्रांग है तो ज़िंदगी में खूब लोगों का प्यार, अपोजिट सेक्स का प्यार, पैसा, आनंद, हैप्पीनेस, अच्छा स्वास्थ्य, हेल्थ मिलेगा। यदि शुक्र खराब है और आपने उपाय नहीं लिए, शादी खराब होगी, आपका पार्टनर से झगड़ा होगा, कभी ऐशो आराम से ज़िंदगी जी नहीं पाएंगे, हमेशा पैसे की कमी रहेगी, गरीबी रहेगी, हेल्थ खराब रहेगा, मन में कभी खुशी नहीं आएगा, चेहरे की चमक हमेशा कम रहेगी। ऐसी परिस्थिति में शुक्र की पूजा, शुक्र से संबंधित दान पुण्य और लोगों की सेवा करने से काफ़ी आशीर्वाद प्राप्त होता है और शुक्र बलवान होता है। ज्योतिष में इतनी अहम भूमिका निभाने वाला ग्रह शुक्र यानी कि वीनस 4 अक्टूबर को तुला राशि में गोचर करने जा रहा है। व्यूअर्स, ये 4 अक्टूबर 2019 शुक्रवार को प्रातः चार बजकर पचपन बजे कन्या राशि से निकलकर तुला राशि में गोचर करेगा और 28 अक्टूबर 2019 सोमवार को प्रातः आठ बजकर बारह मिनट तक इसी राशि में स्थित रहेगा। आइए व्यूअर्स जानते हैं शुक्र यानी कि वीनस प्लैनेट का ये परिवर्तन आपके राशियों पर कैसा प्रभाव देने वाला है। मेष राशि, शुक्र आपकी राशि से सातवें भाव में गोचर करेगा। विद्यार्थियों के लिए समय अच्छा कहा जा सकता है। इस समय आपको रोमांटिक जीवन बहुत ही शानदार रहने की उम्मीद कर सकते हैं। जो विवाहित जातक संतान प्राप्ति के लिए प्रयासरत हैं उन्हें भी खुशखबरी मिल सकती है। अविवाहित जातकों को विवाह के प्रस्ताव मिल सकते हैं। व्यावसायिक तौर पर भी आप लाभ प्राप्त करने की भारी स्थिति में हैं।
वृषभ राशि। शुक्र आपकी राशि के स्वामी और छठे भाव में गोचर कर रहे हैं। शिक्षा क्षेत्र से जुड़े जातकों के लिए गोचर शानदार हो सकता है। इस समय आप अपने प्रतिद्वंदियों पर हावी हो सकते हैं। स्वास्थ्य भी अच्छा रहने की उम्मीद कर सकते हैं। तन मन में सकारात्मक ऊर्जा का संचार रहेगा। घर में कई मांगलिक घटनाएँ होंगी। जो जातक नौकरी बदलना चाहते हैं या रोजगार पाने के अभिलाषी हैं, उनके लिए नई नौकरी पाने के अवसर मिल सकते हैं। ननिहाल से कोई शुभ समाचार मिल सकता है। मिथुन राशि। शुक्र आपकी राशि के पांचवें भाव में गोचर करेंगे। प्रेम संबंध के मामलों में जातक को लाभ होगा। उनकी नजरों में आने का आपका उद्देश्य भी पूर्ण हो सकता है। जिसे आप चाहते हैं उनसे अपने दिल की बात कहने के लिए यह समय सही साबित हो सकता है। आपका रोमांटिक जीवन रोमांच से भरपूर रहने के आसार हैं। विद्यार्थी भी अपनी शिक्षा व अध्ययन पर ध्यान केंद्रित कर सकते हैं। बिजनेसमैन के लिए बहुत अच्छा समय रहेगा। नौकरी करने वालों के लिए प्रमोशन का समय है। कर्क राशि। व्यूअर्स, शुक्र का गोचर आपकी राशि के चतुर्थ भाव फोर्थ हाउस में हो रहा है। परिवार के सदस्यों के साथ काफी समय के बाद आप कुछ पल सुकून के बिता पाएंगे। इस दौरान परिवार में किसी मांगलिक कार्य का भी आयोजन हो सकता है। जहां आर्थिक जीवन की बात है तो आपके लिए गोचर की अवधि सुख समृद्धि देने वाला साबित हो सकता है। इस समय आप अपनी सभी इच्छाओं की पूर्ति कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ इस गोचर काल में आप नई गाड़ी खरीद सकते हैं और घर की सजावट के सामानों पर अधिक पैसा खर्च कर सकते हैं। लिहाजा आर्थिक आधारों पर शुक्र का ये गोचर आपके लिए बहुत फायदेमंद, बहुत मांगलिक हो, होगा। बिजनेसमैन, नौकरी पेशे करने वाले लोगों के लिए शुभ समाचार आने के योग हैं। सिंह राशि। शुक्र का गोचर आपकी राशि से तीसरे भाव में हो, होगा। ये गोचर से आप मजबूत स्थिति में आएंगे और परिवार में भी सुख बढ़ेगा। इस गोचर काल में आप अपने शत्रुओं पर विजय प्राप्त करने में सफल रहेंगे और किसी को अपने ऊपर हावी नहीं होने देंगे। व्यूअर्स, यदि आप नौकरी पेशे में हैं तो इस गोचर काल के समय आप नौकरी परिवर्तन का प्रयास कर सकते हैं। हालांकि नौकरी बदलने का फैसला अच्छी तरह से सोच समझ कर करिएगा। इसके साथ ही साथ कार्यस्थल पर आपको अपने सहकर्मियों से भरपूर सहयोग मिल सकता है। यदि आप सरकारी नौकरी में हैं तो लाभ की प्राप्ति होने की उम्मीद है। कन्या राशि। व्यूअर्स, शुक्र का गोचर आपकी राशि के द्वितीय भाव में हो रहा है, सेकंड हाउस। इस गोचर से आपके दाम्पत्य जीवन में खुशहाली के साथ आर्थिक स्थिति में भी सुधार आएगा। इस दौरान आपको किसी विदेशी स्रोत से लाभ मिलने की पूरी संभावना है। गोचर के इस अवधि में यदि आप शेयर मार्केट या रियल एस्टेट में निवेश करने की सोच रहे हैं तो देर ना करें, आपको भरपूर लाभ मिलने की संभावना है। पारिवारिक दृष्टिकोण से देखें तो इस गोचरीय अवधि में आपको पारिवारिक स्तर पर विशेष लाभ की प्राप्ति हो सकती है।
कुल मिलाकर देखा जाए तो परिवार में इस दौरान केवल खुशियों का माहौल ही रहेगा। तुला राशि, शुक्र का गोचर आपकी ही राशि में हो रहा है। आपके लिए ये बदलाव बहुत ज़्यादा अच्छे संकेत दे रहा है। इस गोचरीय काल में व्यक्तिगत स्तर पर आपका विकास होगा और इसके परिणाम स्वरूप जीवन के विभिन्न क्षेत्रों में आपको शुभ परिणाम मिलेंगे। आप अपने शत्रु पर हावी रहेंगे और उन पर आपका डर बना रहेगा। हालाँकि इस दौरान आपके मन में वासनात्मक विचार आ सकते हैं, उन्हें काबू करें। यदि आप किसी से प्रेम करते हैं तो उन्हें इस दौरान अपने माता-पिता से मिलवा सकते हैं। वृश्चिक राशि, गोचर के दौरान शुक्र आपकी राशि से बारहवें भाव में गोचर करेंगे। ये आपके लिए फायदे का गोचर साबित हो सकता है। किसी विदेशी स्रोत से फायदा मिल सकता है। इसके साथ ही साथ इस दौरान आप अपनी पसंदीदा जगह पर घूमने जा सकते हैं। आर्थिक आधारों पर देखें तो शुक्र के इस गोचर काल में जहाँ एक तरफ आपके खर्चों में इजाफा हो सकता है, वहीं दूसरी तरफ आप भौतिक सुखों का लाभ भी उठा पाएंगे। हालाँकि इस दौरान आपके हाथ से व्यय होने के भी योग साफ दिख रहा है। यदि आप एक हाथ से धन का व्यय कर रहे हैं, दूसरे हाथ से आपको धन की प्राप्ति भी होगी। कार्यक्षेत्र में विपरीत लिंगी लोगों से आपकी दोस्ती बढ़ेगी और विवाह होगा। धनु राशि, ये गोचर आपकी राशि से ग्यारहवें भाव में होने जा रहा है। आपके लिए गोचर आर्थिक लाभ लेकर आ रहा है। इस दौरान जीवन में सुख समृद्धि आएगी और आप विभिन्न भौतिक सुखों का भरपूर लाभ उठा पाएंगे। कार्यक्षेत्र में आपकी मेहनत को विशेष रूप से सराहा जाएगा और इसके फलस्वरूप आपकी आय में भी वृद्धि हो सकती है। आप जिस काम को अपने हाथ में लेंगे उसमें विशेष रूप से आपको सफलता हासिल हो सकती है। कार्यक्षेत्र में आपके सीनियर्स आपके काम से प्रसन्न होंगे और आपकी तारीफ करते नहीं थकेंगे। मकर राशि, इस गोचर अवधि में शुक्र आपकी राशि से दसवें भाव में गोचर करेगा। इस गोचर से आपके कार्यक्षेत्र में बाधा उत्पन्न हो सकती है। इस वक्त आप पूरी मेहनत के साथ काम करेंगे लेकिन लाभ कम होगा। इस गोचर काल के दौरान आप अपने वर्तमान जॉब में परिवर्तन के बारे में विचार कर सकते हैं। जॉब बदलने से पहले आपको इस बारे में अच्छी तरह से सोच विचार करने की आवश्यकता होगी। पारिवारिक जीवन की बात करें तो इस गोचर काल में परिवार में सुख शांति का माहौल रहेगा और परिवार के सदस्यों के साथ आप अच्छा वक्त व्यतीत कर पाएंगे। कुंभ राशि, शुक्र के तुला राशि में आने से ये गोचर आपकी राशि के नाइन्थ नवम भाव में हो रहा है। इस वक्त आपके लिए लाभ का समय है। इस दौरान आप परिवार या मित्रों के साथ किसी लंबी दूरी की यात्रा पर जा सकते हैं। आपके लिए यात्रा विभिन्न रूपों से लाभ फलदायी साबित हो सकता है। सामाजिक स्तर पर देखें तो इस गोचरी अवधि में आपके मान सम्मान वृद्धि होगी और समाज में आप प्रभावशाली लोगों के संपर्क में आएंगे। इस दौरान आपकी रुचि धार्मिक कार्यों में ज़्यादा होगी और आप किसी प्रसिद्ध मंदिर में दर्शन के लिए जा सकते हैं।
मीन राशि, शुक्र का ये गोचर आपकी राशि से आठवें भाव में हो रहा है। इस राशि के जातक के लिए थोड़ी कठिनाई पैदा हो सकती है। आपको अपनी भावनाओं पर काबू रखना होगा और यौन संबंधों के मामले में भी सावधानी रखनी होगी। हालाँकि भौतिक रूप से ये गोचर आपके लिए अच्छा है। इस दौरान आप घर में नया वाहन खरीद सकते हैं। आप अपनी पारिवारिक जिम्मेदारियों को बखूबी निभा पाएंगे। परिवार के छोटे बच्चों के साथ आप एक खुशनुमा पल बिता सकते हैं। दूसरी तरफ छोटे भाई बहनों के साथ इस दौरान आपके वैचारिक मतभेद हो सकते हैं। व्यूअर्स, ये था शुक्र का गोचर कन्या राशि से तुला राशि के ऊपर से। 4 अक्टूबर 2019 को ये गोचर होगा और एक कैसा प्रभाव इस गोचर का प्रत्येक राशि में इन जनरल पड़ सकता है उसकी विवेचना थी। आप में से जिन लोगों की महादशाएं अच्छी चल रही है, शुक्र का प्लेसमेंट और शुक्र का बल अच्छा है, उसके लिए तो ये महाराजयोग है। विशेषकर तुला राशि, कर्क राशि, वृष राशि और जिनकी महादशाएं थोड़ी कमज़ोर हैं उनको थोड़ा दान पुण्य करना चाहिए, इससे भी उनको लाभ की स्थिति प्राप्त होगी। धन्यवाद व्यूअर्स, चैनल सब्सक्राइब करिएगा। बहुत जल्दी मुलाकात करता हूँ आपसे। धन्यवाद।